हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने smartphone में से किस तरीके से gmail id को रिमूव कर सकते हैं। अगर आपने अपने smartphone में कई आईडीज़ खोल रखी हैं तो उनमें से अगर आप किसी पर्टिकुलर आईडी को रिमूव करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर जीमेल को ओपन करना होगा। तो यहाँ पर आप अपने फ़ोन में देख लेंगे कि आपके फ़ोन में जीमेल कहाँ पर है। तो जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं कि जो हमारा जीमेल है वो यहाँ पर है। तो यहाँ पर जब हम क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इंटरफेस। अब यहाँ पे आप राइट साइड में देखेंगे ऊपर जो आइकन है इस पर प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद आपके device में जितने भी अकाउंट ऐड हैं वो यहाँ पर शो करेंगे। तो यहाँ पर जो लास्ट ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे manage account on this device, तो आपको बस यहीं पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम इसे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ Google पे प्रेस करना है। Google पे करने के बाद अब यहाँ पे आपको उस अकाउंट को टैप करना है जिस अकाउंट को आप यहाँ से रिमूव करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर तीसरे नंबर पे जो अकाउंट है इसे हम रिमूव करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर इसे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा, तो आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पे दो डॉट दिए हुए हैं, आप इन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन दिए हैं, सेलेक्ट नाउ और रिमूव अकाउंट। तो यहाँ पर जब आप इसे रिमूव अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो जो हमारा अकाउंट हमने क्लिक किया था वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। रिमूव पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा, रिमूव अकाउंट का ऑप्शन। तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे, जो वो आपका अकाउंट है वो यहाँ से रिमूव हो चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए।